तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो आप सभी का स्वागत है एपिसोड नंबर 11 के अंदर। तो वीडियो में आगे जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नीचे comment भी कर दीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, क्योंकि आपका एक comment मुझे बहुत ज़्यादा ही मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ आप लोग मेरे लिए 40 comment कर दीजिएगा। अगर आप लोग मेरे लिए 40 comment करते हो तो मैं आपके लिए अगली वीडियो जल्दी लेके आऊँगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। वीडियो के स्टार्टिंग में यहाँ पे जो योगिरी होता है ये बोल रहा होता है कि आखिरकार ये क्या हो रहा है, यहाँ पे छोटे छोटे ह्यूमन हमें जो है कैसे हरा रहे हैं। डेमन बोलते कि मेरे रिपोर्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो मेरे डेमन्स आर्मी है वो जो है ट्रैप के अंदर फंस जा रहे हैं। योगिरी बोलता है कि आखिरकार ये सब कैसे हो गया, इससे पहले तो ये सब यहाँ पे जो हमें देखने को नहीं मिला था, हमें जो है कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। और ये बोलने के बाद योगिरी यहाँ से चला जाता है। तभी डेमन लॉर्ड के जो बाकी बंदे होते हैं ये बोल रहे होते हैं कि आखिरकार ये कैसा डेमन लॉर्ड है, ये जो है इंसानों के साथ इतनी आसानी से कैसे हार गया, जबकि डार्क वन आज तक नहीं आ रहा। और यहाँ पे जो इल्यूमिनास है उसने भी जो हमारी डार्क वन की जो आर्मी है उसको जो है छोड़ दिया है। यहीं पे हम फ्ले और फिल को देखते हैं जो एक लॉटरी की टिकट निकाल रहे होते हैं, इनको जो है फर्स्ट प्राइज मिल जाता है। यहाँ पे फ्ले बहुत खुश होती है। फ्ले बोलती कि फाइनली मैंने यहाँ पे जो फर्स्ट प्राइज है उसको जो है जीत लिया, अब हम लोग हॉट स्प्रिंग में जाएंगे, वो भी जो है अकेले, पहली बार मैं आपके साथ अकेले जाऊंगी। तभी लड़की बोलती कि ये जो फर्स्ट प्राइज है ये जो अकेले के लिए नहीं है, आपको जो है अपनी फैमिली के साथ जाना पड़ेगा। मेरा मतलब कि आप तीन बंदे भी जा सकते हो या फिर आप पंद्रह बंदे भी जा सकते हो। ये सुन के तो फ्ले बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और ये बोलती है क्या मैं दोबारा ट्राई कर सकती हूँ। लड़की मना कर देती है, जिसके बाद ये लोग हॉट स्प्रिंग में यहाँ पे जो है जा रहे होते हैं। तभी इल्यूमिनास बाकी बंदों को देखती है और ये बोलती कि इन बंदों ने यहाँ पे इतने अजीब कपड़े क्यों पहने हैं। तो बारिशा बोलती क्योंकि ये यहाँ का ट्रेडिशनल है। तभी फ्ले बोलती कि मैं बहुत दुखी हूँ, मैं पहली बार एक ट्रिप पे जाने वाली थी और मुझे लगा कि मैं अपने हस्बैंड के साथ अकेले जाऊंगी, लेकिन ये सब भी मेरे साथ में आ रहे हैं। तो फिर बोलते कि तुम चिंता मत लो, इसी बहाने ये लोग भी जो हमारे साथ आ गए और यहाँ पे जो इनको भी छुट्टी मिल गई। तभी यहाँ पे जो बेलरूसा होती है ये बोल रही होती कि हमारे पास बहुत तरह के हॉट स्प्रिंग है। तभी डीजन बोलते कि आखिरकार हमें जो है यहाँ पे जाने की क्या जरूरत थी, अगर मैं अपने मैजिक का इस्तेमाल करती तो हम ज़्यादा एंजॉय कर पाते। बेलरूसा होती है ये बोलते क्योंकि हॉट स्प्रिंग काफ़ी अच्छा फील कराता है और यहाँ पे ये जो है आपको रिलैक्स करवा सकता है। और यहाँ पे बहुत ही अलग अलग तरह के स्प्रिंग हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको रिलैक्स करना है तो एक अलग है, हीलिंग का स्प्रिंग अलग है और यहाँ पे फर्टिलाइजेशन बढ़ाना है तो उसकी स्प्रिंग अलग है। जैसे फ्ले फर्टिलाइजेशन का नाम सुनती है वो कहती है कि मैं अपने हस्बैंड के साथ अकेले जाऊंगी और यहाँ पे एक बेबी करूंगी। ये फिल को बोलती कि मैं बहुत खुश हूँ कि हम लोग फाइनली जो है यहाँ पे आ चुके हैं, जल्दी चलो हमें जो है चलना चाहिए। जिसके बाद सही बंदे इनका जो है welcome करते हैं। यहीं पे जो फ्ले होती है वो तो अपना हॉट स्प्रिंग ढूंढने के लिए आगे जो है जा रही होती है और वो एक लेडी से पूछती कि यहाँ पे जो फर्टिलाइजेशन हॉट स्प्रिंग है वो कहाँ पे है। तो लेडी बोलती है ठीक है मैं बताती हूँ।
लेडी जो इसको यहाँ पे जो है एक मैप देती है और लेडी साथ में फ्ले को जो है यहाँ पे ऑल the best बोलती है। फ्ले बोलती है आपका धन्यवाद। जिसके बाद ये सभी लोग जो है कपड़े लेके जा रहे होते हैं चेंज करने के लिए। तभी जो बेबलरूसा होती है वो जो होती है यहाँ पे एक बंदे से टकरा जाती है। तो यहाँ पे ये बंदा इसको देखता है। तभी जो बबल होती है वो बीच में आ जाती है और ये बोलती है कि प्लीज़ आप जो गुस्सा मत कीजिए। यहीं पे जो फार्मर गर्ल होती है बोलती है कि मुझे माफ़ कीजिएगा और ये चली जाती है। तभी यहाँ पे योगिरी बोलता है कि आखिरकार तुमने मुझे यहाँ पे रोका क्यों है? तो बबल बोलती कि हम लोग यहाँ पे जो है लड़ने के लिए नहीं आए हैं। तभी फ्ले इनको जो है देख लेती है और यहाँ पे ये बोलती कि आखिरकार ये लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं। तभी डार्क वन इनको देखता है और ये बोलता है कि जब मैं लीडर था तो इनको यहाँ आने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी थी।
पे
तभी फ्ले गुस्सा हो जाती है और ये बोलती कि तुम लोग इनको जो है दिखना भी मत। डार्क वन बोलता है कि ऐसा क्यों? तो फ्ले बोलती कि देखो अगर तुम इनको दिखोगे तो तुम लोग लड़ाई कर लोगे और मैं नहीं चाहती कि मेरे हस्बैंड का और मेरा डे आज जो है खराब हो। अगर ये खराब हुआ तो मैं तुम दोनों को बिल्कुल भी जो है माफ़ नहीं करूंगी। तो ये लोग बोलते ठीक है हम नहीं दिखेंगे। जिसके बाद नेक्स्ट सीन में ये लोग जो है यहाँ पे आ जाते हैं। तभी फ्ले फिल को बोलते क्यों ना हम दूसरे रूम में चलें। फिल यहाँ पे डार्क वन को बोलते क्या आपको भी दूसरा रूम चाहिए? डार्क वन बोलते कि नहीं मैं यहाँ पे आराम से सो सकता हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। यूमिना बोलते क्यों ना हम यहाँ पे हॉट स्प्रिंग में जाने से पहले यहाँ पे जो एग है और जो बाकी चीज़ें हैं उनको जो है खा लें। जादूगरनी बोलती कि मुझे तो यहाँ पे कुछ गेम ट्राई करने हैं और ये हॉर्स वाली लड़की से पूछती कि तुम क्या करना चाहती हो? तो लड़की बोलती मुझे एक जगह पे जाना है जहाँ पे मैं अकेले जाना चाहती हूँ।
मुझे
तभी जो फ्ले होती है ये बोलती क्यों ना हम जो हॉट स्प्रिंग है उसके अंदर चलें।
डी
डीजन बोलती ठीक है मैं आप दोनों को कंपनी देती हूँ। फ्ले बोलती कि नहीं मैं अपने हस्बैंड के साथ यहाँ पे जो है अकेले जाना चाहती हूँ, तुम समझ गई ना। डीजन बोलती है ठीक है। फ्ले बोलती कि चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन मैं आज अपना जो बेबी है उसको जो है यहाँ पे करके रहूंगी। और ये बोलती कि चलो चलते हैं। जिसके बाद ये लोग यहाँ से चले जाते हैं। नेक्स्ट सीन में हम हीना को देखते हैं जो यहाँ पे बोल रही होती कि डीजन मुझे लगा कि तुम मुझे भूल गई हो। तो डीजन बोलती कि मैं तुम्हें आखिरकार कैसे भूल सकती हूँ और वैसे भी ये मेरी दुनिया है तो मैं यहाँ पे आ सकती हूँ। तो हीना बोलती कि आखिरकार तुम्हें मुझसे क्या चाहिए? डीजन बोलती कि मुझे यहाँ पे जो है एक प्रेस ठीक करनी है। जिसके बाद डीजन हीना को जो है बांध देती है और ये बोलती कि जब से मैंने फ्ले और फिल को देखा है यहाँ पे जो है इतने एक्साइटेड होते हुए मुझे भी जो है यहाँ पे मीटिंग जो है करनी है और मैं पूरे जो होल प्रोसेस है उसको जो है जानना चाहती हूँ। हीना बोलती कि कैसे हो सकता है, हम दोनों ही यहाँ पे फीमेल हैं। जिसके बाद यहाँ पे डीजन बोलती कि तुम उसकी चिंता मत लो, मैं अपना जेंडर यहाँ पे जो है चेंज कर सकती हूँ। और जैसे ये चेंज करती है एकदम से डीजन जो होती है अपने वर्ल्ड से यहाँ पे जो है बाहर आ जाती है। तो डीजन बोलती कि आखिरकार मैं अपने ही वर्ल्ड से यहाँ पे जो है बाहर कैसे आ गई, लेकिन फिर भी मुझे यहाँ पे जो मीटिंग है वो तो करनी है, इसके लिए मुझे एक पार्टनर ढूंढना पड़ेगा। नेक्स्ट सीन में फ्ले और फिल यहाँ पे आ जाते हैं। फ्ले बोलते कि चलो चलते हैं, जिसके बाद ये लोग अंदर जाते हैं, लेकिन फ्ले यहाँ फिल को जो होती है लेडीज बाथरूम में ले जा रही होती है। नेक्स्ट सीन में यहाँ पे फिल जो होता है फ्ले को समझा देता है और ये जो होते है सेपरेट हो जाते हैं। और यहाँ पे जो फिल होता है वो जो होता है फ्ले से बात कर रहा होता है। यहीं पे हम बालरी को देखते हैं जो यहाँ पे खड़ी होती है मीटिंग रूम के बाहर और ये कहती कि मुझे अंदर जाना है और इसको काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा होता है, लेकिन तभी डीजन आ जाती है और ये बोलती है कि मुझे भी जो है अंदर चलना है, चलो हम दोनों यहाँ पे जो है अंदर चलते हैं और यहाँ पे मीटिंग को एंजॉय करते हैं। यहाँ पे जो बालरी होती है वो बहुत ज़्यादा शर्मा रही होती है और ये बोलती है कि नहीं मुझे नहीं जाना, लेकिन डीजन इसको धक्का मार के ले जाती है। नेक्स्ट सीन में हम बाकी लड़कियों को देखते हैं जो यहाँ बैठ के जो है एंजॉय कर रहे होते हैं। यहीं पे जो बेलरूसा होती है वो जो होती है डार्क वन को देख रही होती है। तभी जो बेबिया होती है ये बोलती है कि आखिरकार तुम कब से डार्क वन को देख रही हो, लगता है कि तुम भी उसे जो है लाइक करती हो, अगर तुम उसे लाइक करती हो तो जाके उसे कह क्यों नहीं देती। तो बालिशा बोलती कोई ना कोई को उसके ऊपर जो है नज़र रखना ही पड़ेगा, इसलिए मैं उसके ऊपर नज़र रख रही हूँ। तभी यहाँ पे हॉर्स वाली लड़की बोलती है कि डार्क वन तुम जो है यहाँ पे एंजॉय तो कर रहे हो ना। डार्क वन बोलते कि हाँ मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहा हूँ, ये जो प्लेस है ये काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सिंग प्लेस है, यहाँ पे जो है मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। जिसके बाद डार्क वन बालिशा को बोलता है कि तुम आज बहुत ज़्यादा ही प्यारी लग रही हो। तभी जो यहाँ पे यूमिना होती है वो जो होती है बात सुन के गुस्सा हो रही होती है और यहाँ पे बालरूसा भी जो है इसको देख लेती है। तभी हॉर्स वाली लड़की पूछती है क्या तुम मेरे साथ जो है ड्रिंक करना चाहोगे, तो यहाँ पे डार्क वन मान जाता है और ये जो ड्रिंक करने के लिए आ जाता है। यहीं पे हम योगिरी को देखते हैं जो यहाँ पे अपनी टीम के साथ इंजॉय कर रहा होता है। यहाँ पे जो बबल होती है वो भी जो होती है डांस कर रही होती है। तभी दो डेमन खड़े हो जाते हैं और ये आपस में फाइटिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। यहीं पे हम हीरो और उसकी सर्वेंट को देखते हैं, जहाँ पे हीरो बोल रहा होता है कि फाइनली हम जो है डेमन टेरिटरी से जो है बाहर आ चुके हैं। तो उसकी सर्वेंट बोलती है कि मुझे यहाँ पे हॉट स्प्रिंग के अंदर जो है नहाना है और साथ ही यहाँ पे अच्छा जो खाना है वो खाना है। जिसके बाद यहाँ पे हीरो बोलता है ठीक है हम इससे जो चाहे वो खा सकते हैं, मैंने ये जो चीज़ है ये जो डेमन के जो खजाना है उससे जो है चुराई है, ये चीज़ बहुत ज़्यादा ही बड़ी है, अगर हम इसे बेचेंगे तो काफ़ी अच्छे पैसे आ जाएंगे।
और
तभी लड़की बोलती कि सही में आप जो पूरे अब चोर बन चुके हैं। तो ये बोलता है कि तुम अपनी बकवास बंद करो और एकदम से यहाँ पे जो जैम होता है उसके अंदर से एनर्जी बाहर आने लग जाती है। तभी जो डेमन होता है वो भी जो होता है बाहर आ जाता है और यहाँ पे हम देखते हैं कि पूरी एनर्जी यहाँ पे जो है चारों तरफ फैलने लग जाती है और जो जैम होता है वो एकदम से हीरो के ऊपर लग जाता है और हीरो ट्रांसफॉर्म हो जाता है। जिसके बाद हम बालरूसा और यहाँ पे यूमीना को देखते हैं। यहाँ पे यूमीना बोल रही होती कि वैसे तुम काफ़ी नाराज़ हो क्योंकि यहाँ पे जो डार्क वन है उसने जो है आर्मी छोड़ दी और उसने गद्दी भी छोड़ दी। तो यूमीना बोलती कि तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो, जो डार्क वन है उसके अंदर बहुत सारी पावर है लेकिन वो दिल का बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। उसने जो यहाँ पे जो गद्दी है वो भी जो है छोड़ दी और साथ ही यहाँ पे जो अब इंसानों के साथ जी रहा है। तो बालूसा कहती कि वैसे तुम उसको यहाँ पे जो गुजाल है वो क्यों नहीं कहती, तुम हमेशा यहाँ पे उसको जो है माय लॉर्ड या फिर कुछ और बोल के बुलाती हो लेकिन उसके नाम से नहीं बुलाती।
तो
तो यहाँ पे यूमिना बोलती क्या तुम मेरा मजाक उड़ा रही हो। तो बालिसा बोलती कि नहीं, यहाँ पे जब डार्क वन ने अपनी गद्दी को छोड़ दिया, तुमने भी जो आर्मी है उसको जो है छोड़ दिया, इसका तो यही मतलब होता है कि तुम उससे जो है प्यार करती हो, है ना।
तो
अब यूमिना कुछ बोले उससे पहले पीछे जो है हमला हो जाता है और हम देखते हैं कि सही बंदे यहाँ पे जो है भागना शुरू कर देते हैं। तभी जो फिट होता है वो जो होता है अपने मैजिक का इस्तेमाल करता है और यहाँ पे जो महल होता है उसे जो है गिरने से रोक रहा होता है। और फिर यहाँ पे फ्ले को बोलते हैं कि जाओ और चेक करो आखिरकार क्या हो रहा है ये सब। तो वो चेक करने चले जाते हैं, जिसके बाद ये लोग देखते हैं कि यहाँ पे जो महल है वो जो है बिल्कुल रुक गया है, वो नीचे नहीं गिर रहा। तो डार्क वन बोलता है कि ये जरूर फिल का काम हो सकता है। तो बेलिसा बोलती कि वैसे ये जो है तुम्हारा मेल्स है ना, तो ये बोलता है कि हाँ ये हमारा मेल्स ही है। यूमिना बोलती कि मैं थोड़ी देर पहले यहाँ पे जो योगिरी है उसको देखा था, मुझे लगता है कि ये उसी का जो है काम है। तभी डार्क वन बोलता है कि मुझे लगता है कि जो सर फ्ले हैं वो जो है यहाँ पे अकेले सब कुछ जो है संभाल सकते हैं, हमें जो है यहाँ पे इन चीज़ों को इनके ऊपर छोड़ देना चाहिए और हमें रेस्ट करना चाहिए। तो बेलिसा बोलती कि आखिरकार तुम क्या बकवास कर रहे हो, मुझे पता है कि सरफले बहुत ज़्यादा ताकतवर है, लेकिन फिर भी उनके ऊपर सब कुछ छोड़ना बहुत ही बेकार है, इसलिए मैं उनकी हेल्प करूंगी।
ये।
जादूगर बोलती कि मैं भी हेल्प करूंगी और सही लड़कियां बोलती कि हम भी हेल्प करेंगे और सही बंदे हेल्प करने के लिए चले जाते हैं। जिसके डार्क वन बोलता है कि हमें भी चलना चाहिए और ये जो होता है यहाँ पे टेलीपोर्शन मैजिक का इस्तेमाल करता है और सीधा ऊपर जो है पहुंच जाता है। यहाँ पे जो फ्ले होती है वो भी जो होती है आ चुकी होती है। तभी हम यहाँ पे डेमन्स को देखते हैं जो यहाँ पे आपस में फाइटिंग कर रहे होते हैं। दोस्तों इसी के साथ ये वीडियो ख़त्म होती है। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ नीचे comment कीजिएगा। मिलता हूँ अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।